हेलो फ्रेंड्स, भगवान महावीर के बारे में तो आपने सुना ही होगा। जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर भगवान महावीर। आज हम उन्हीं के जीवन का एक वृत्तांत आपके साथ शेयर करेंगे। क्यों चंडकौशिक जैसे भयंकर जहरीले सांप के जहर का असर महावीर पर नहीं हुआ? आइए जानते हैं इसका रहस्य। पर उसके पहले कहानी। भगवान महावीर अपने साधना काल में जंगल में ध्यान में मग्न थे। तभी वहां एक भयंकर जहरीला सांप घूमता हुआ जंगल में उसी जगह आ पहुंचा जहां भगवान महावीर ध्यान में मग्न थे। उस सर्प का नाम था चंडकौशिक और जहरीला तो इतना कि कुछ मीटर दूर खड़ा आदमी भी उसके फूंक के स्पर्श से नीला पड़ जाता और मृत्यु को प्राप्त हो जाता। उसने महावीर को देखा। देख महावीर को देखते ही उसके किसी पिछले जन्म के बैर संस्कार जागे और महावीर के लिए उसके मन में अकारण ही बिना किसी वजह के द्वेष या बैर भाव उत्पन्न हो गया और उसने फुफकार मारी, पर महावीर को कुछ नहीं हुआ। यह देखकर उसे उसे गुस्से में और जोर से जहरीली फुफकार मारी, पर फिर भी महावीर बिना किसी रिएक्शन के शांत भाव से वैसे ही खड़े रहे और न ही उन्हें जहर का असर हुआ। चंडकौशिक गुस्से से तिलमिला उठा। उसे यकीन ही नहीं हो रहा था कि यह कैसे संभव है, पर फिर भी उसका गुस्सा शांत तो नहीं हुआ, लेकिन और बढ़ गया। वह सरसराता हुआ आया और महावीर के पैर में डस लिया। वहां से रक्त की धारा बहने लगी। लेकिन यह क्या? चंडकौशिक के आश्चर्य की सीमा नहीं रही है। जो खून बह रहा है वह लाल नहीं, सफेद है। सफेद दूध की धारा बह रही थी। वह हैरान था, परेशान था, उसे समझ नहीं रहा आ रहा था कि ऐसा कैसे हो रहा है, ये क्या हो रहा है। उसके जैसे जहरीले सांप का जहर इस इंसान को काटने के बाद भी नहीं चढ़ रहा है, ऐसा क्यों हुआ? ऐसी ही एक घटना का जिक्र पौराणिक कथाओं में भी है, जहां एक ध्यान में मग्न ऋषि मुनि को एक जहरीले बिच्छू ने डंक मारा। एक बार नहीं, दो बार नहीं, पूरे चौदह बार रक्त की धारा बही, फिर भी उसकी जहर का असर ऋषि पर नहीं चढ़ा। क्या ऐसा भी हो सकता है?
या ये सिर्फ ऋषि मुनि और जो ध्यान में मग्न थे महावीर उन्हीं के साथ हो सकता है? ऐसा क्यों हुआ कि गहरे ध्यान की अवस्था में भयंकर जहर भी शरीर में अपना असर नहीं दिखाता? क्या है इसके पीछे का विज्ञान, जानना चाहेंगे? और इससे भी कमाल की बात तो यह है कि यह सिर्फ ऋषि मुनि या महावीर के साथ नहीं, हमारे साथ भी हो सकता है। हर एक इंसान में ये कैपेसिटी है वो गुण डेवलप करने की। Excited? Want to know the secret? तो इसका सीक्रेट यह है कि अगर, अगर हम अपनी कॉन्शियसनेस या अवेयरनेस को डेवलप कर लें तो ऐसा हो सकता है। बल्कि ऐसा ही नहीं, और भी बहुत कुछ हो सकता है। हमारी इम्यूनिटी पावर इतना स्ट्रांग हो जाएगा कि छोटी-मोटी बीमारियां हमें इन्फेक्ट ही नहीं करेगी। कि और इतना ही नहीं, रेगुलर प्रैक्टिस करते रहने से धीरे-धीरे हमारा सुपर कॉन्शियस माइंड भी डेवलप होने लगेगा। आउट ऑफ द बॉक्स सोचना, फियरलेस बनना, sharp memory, no anger, calmness, cool, no stress and a very very charming and charismatic personality. कौन नहीं चाहता? ये सब पॉसिबल हो सकता है सिर्फ और सिर्फ उस एक प्रयोग से। पर इस प्रयोग की एक ही शर्त है कि इसे आपको रेगुलर करना है। रेगुलर मीन्स रेगुलर। और इतना कुछ मिले जिससे पूरी लाइफ बदल सकती है, तो why not just few minutes, not a big deal, isn't it? अब आप सोच रहे होंगे इतना कुछ बता दिया पर वो उपाय नहीं बताया। So friends, no more waiting. वो आसान सा पर बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट देने वाला प्रयोग है कि आपको आपकी उम्र के हिसाब से, यानी कि अगर आपकी उम्र 10 वर्ष है तो 10 मिनट तक आपको अपनी सांसों को आंख बंद करके काउंट करना है। दैट्स ऑल, है ना? छोटा बम बड़ा धमाका। और अगर आप इसके साथ लॉन्ग डीप ब्रीदिंग प्रैक्टिस कर सकते हैं तो और भी अच्छा होगा। डेली डेली अपनी सांसों की गिनती डेट के साथ एक डायरी में ज़रूर लिखें। You will be amazed with the change in your count, change in your behaviour, change in your memory and change in your personality. Wish you a very, very happy life and stay blessed. Jayashree Daga signing off.